Hello friends, welcome to FDSpharmacy। तो आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं जो Pharmacognosy का चैप्टर नंबर फाइव है, स्टडी ऑफ Crude Drugs, उसका ही लेक्चर नंबर टेन है, ठीक है। इससे पहले हम लेक्चर, अ, नौ लेक्चर कवर कर चुके हैं, उसमें भी Topics कवर कर चुके हैं। ये चैप्टर बहुत बड़ा है, इसलिए, अ, ज़्यादा लेक्चर होंगे इसमें, ठीक है। और आज के लेक्चर में ये सारे Topics हम कवर करने वाले हैं। देखिए, पहले हम देखेंगे Anti - Diabetics होते हैं, ये कैसे ड्रग होते हैं, यानी किस लिए काम आते हैं, और ये एग्जाम्पल है Anti - Diabetics के, ठीक है। एक हो गया Pterocarpus, एक हो गया जिम, जिमनेर, Gymnema, ठीक है। ये दोनों ड्रग के बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे। ये एग्जाम्पल है किसके, Anti - Diabetics Drugs के, ठीक है। ये आपको जरूर याद रखना है। और अगर आप PDF Notes Download करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट पर से कर सकते हो, fdspharmacy dot in से, और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, वहाँ से भी जाके आप Download कर सकते हो। और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें मोर वीडियो क्लासेस के लिए, और टेलीग्राम चैनल को भी आप जरूर ज्वाइन कर लें, वहाँ पे हम डेली बेस अपडेट डालते रहते हैं, उसको क्या है आपके एग्जाम की अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। पहले देखते हैं Anti - Diabetics क्या होते हैं। देखिए, Anti - Diabetics और drug used for the controlling and stabilizing the glucose level in the blood of individual in suffering from the diabetes. यानी Anti - Diabetics ऐसे ड्रग होते हैं जो कंट्रोल करने में, स्टेबल करने में ग्लूकोज लेवल को, किसमें, ब्लड में, by individual suffering from the diabetes, यानी कोई Diabetics से सफर कर रहा है उसको कंट्रोल करने के लिए, मेंटेन करने के लिए, ग्लूकोज लेवल में बढ़ाने के लिए उस हम क्या यूज करते हैं, वो होते हैं Anti - Diabetics Drugs, ठीक है। This drug और mainly use to control diabetes, यानी ये ड्रग सिर्फ मेनली यूज किस में किए जाते हैं, Diabetics को कंट्रोल करने में, ठीक है। एक सिंपल वर्ड में बताया जाए तो Anti - Diabetics, Diabetics ऐसे ड्रग हैं जो Diabetics को कंट्रोल करने में यूज किए जाते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन थ्री मार्क्स का भी आ सकता है, तो आपको बस सिंपल वे में लिखना है और एग्जाम्पल बता दोगे तो वो भी काम हो जाएगा, ठीक है। Example of the Anti - Diabetics का देखिए, पहला है Pterocarpus, फिर है Gymnema, ठीक है। इन दोनों ड्रग के बारे में हम डिटेल में अब देखेंगे, ठीक है। चलिए पहले हम देखते हैं Pterocarpus. Pterocarpus is a genus of pestotropic trees, यानी जो Pterocarpus है जो जीनस है किसका, पेस्टोट्रॉपिक ट्रीज का, ठीक है। It is having around thirty five species of which P marsupium is the one of the most famous member in of the genius, genus, ठीक है। यानी इसकी अराउंड देखा जाए तो थर्टी फाइव स्पीसीज प्रेजेंट हैं, ठीक है। उसमें से जो पी मार्सुपियम है वो सबसे ज्यादा फेमस है member in of this genus के लिए, ठीक है। ये आप डायग्राम देख सकते हो, ऐसा वो होते हैं Pterocarpus, ये देखिए ये रहे, ठीक है। ये उनके लीव्स हैं और ये ऐसे होते हैं, ठीक है।
सिनोनिम्स की बात करें तो बिजाजल बोल सकते हैं हम, इंडियन कीनो ट्री भी बोल लेते हैं और मालबर कीनो भी बोल लेते हैं, ठीक है। ये फिल द ब्लैंक्स में पूछे जाएंगे सिनोनिम्स, तो आपको जरूर याद रखने हैं। मालबर कीनो बोल सकते हो, इंडियन कीनो ट्री भी बोल सकते हैं, ठीक है। बायोलॉजिकल सोर्स की बात करें तो Pterocarpus is the dried juice of the Pterocarpus marsupial Linn, ठीक है। यानी जो Pterocarpus है, ये यहाँ पे कुछ रह गया है, Pterocarpus is the dried juice of the Pterocarpus marsupial Linn का, ठीक है। ड्राइड जूस है किसका, Pterocarpus लीन का। The juice is obtained from the stem and bark by making vertically incision, यानी ये जूस है ये कहाँ से ऑब्टेन होता है, स्टेम एंड बार्क से, ठीक है। यानी किस पार्ट से, तो एक स्टेम हो गया एक बार्क के पार्ट से, ठीक है। On then the extract juice is controlling and dried, यानी उसके बाद क्या करते हैं, ये एक्सट्रैक्ट जूस को कलेक्ट करते हैं और एंड ड्राई करते हैं, ठीक है। ये हो गया इसका बायोलॉजिकल सोर्स। अब देखें फैमिली क्या है, फैमिली इसकी लिग्युमिनेसी, ठीक है। फैमिली क्या है, लिग्युमिनेसी। केमिकल कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें, kino is having around 70 to 80% of kinotannic acid, यानी इसमें 70 टू 80% कीनोटेनिक एसिड होती है। कीनो रेडब, कीनो पाइक्रेटिन, कैटिकॉल भी बोलते हैं, रिसाइन एंड गैलिक एसिड, ठीक है। अब बात कर लेते हैं therapeutic efficiency. Pterocarpus has the following therapeutic effect. It act as a powerful astringents, astringents की तरह ये काम करता है। It is use for the treating diarrhoea को भी, डिसेंट्री और पैसिव हिमोरिया टूथ डिके में भी ये काम देता है, ठीक है, Gymnema, ठीक है। ये हो गया। अब हम नेक्स्ट टाइम बात करेंगे Gymnema के बारे में। ये आपको जरूर याद रखने हैं, बायोलॉजिकल सोर्स और फैमिली और सिनोनिम, ये फिल द ब्लैंक्स में सबसे ज्यादा पूछे जाएंगे। अब बात करते हैं Gymnema की। The term Gymnema and slightly और derived from the Latin origin which is there means has naked and from the forest, ठीक है। यानी जो Gymnema है ये एक स्लाइट्रीन वर्ड से ड्राइव हुआ है, जो लैटिन ओरिजिन है, उसका मतलब होता है naked and from the forest, यानी नेकेड मतलब एंड फ्रॉम द फॉरेस्ट, ठीक है। कुछ ऐसे तरीके के होते हैं ये, आप देखिए। और सिनोनिम्स की बात करें तो Gymnema बोल सकते हैं, गुरमी बूटी भी बोल सकते हैं, गुरमा बूटी और गुरमा, गुरमेरी, गुडमा और मदन सुनतीनी, ठीक है। ये सारे हम इनके अदर सिनोनिम्स हैं, ठीक है। बायोलॉजिकल सोर्स की बात करें तो Gymnema is the leaf of a perennial wood climb plant, यानी जो लीव्स है इसके ये पेरिनियल वुड क्लाइंब प्लांट्स के हैं। Gymnema सिल्वेसी sylvestre R B R is should be contain not less than one point five one percent of Gymneric gymnemic gymnemic in on dry basis acid calculated and Gymnema on the dried basis. ठीक है, इसकी फैमिली देख लीजिए, फैमिली एस्क्लिपिडेसी, एस्क्लिपिडेसी है। ठीक है, ये आपको जरूर याद रखना है सिनोनिम्स और फैमिली। केमिकल कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें, the leaf consist of पेनिट्रोकंट्रल, यानी इसमें क्या क्या प्रेजेंट होता है, देखिए ये होता है पेनिट्रोकल्पर, हेंड्रोकॉन्ट्रेनी, phytin A and B chlorophylls, resins, tartaric acid, formic acid, butyl, mucilage, ठीक है, डी क्वानिक्विटोल, जिम्नेमिक एसिड, ये सारी चीज़ इसमें प्रेजेंट होती हैं। ठीक है, थेरेपेटिक इफेक्ट की बात करें तो prevent dental plaque and caries, यानी डेंटल प्लेग्यू को और कैरिस को प्रिवेंट करता है। It also has the property of reducing weight, इसमें ऐसी प्रॉपर्टी भी है, ये क्या करता है कि वेट को रेड्यूस करता है। ठीक है, तो ठीक है, आज की क्लास हमारी यहीं पे खत्म होती है। आज की क्लास में हमने देखा Anti - Diabetics देखे पहले, फिर उसमें जो एग्जाम्पल है Pterocarpus और Gymnema, वो दोनों के हम डिटेल में स्टडी करें। ठीक है, अगर आप इसकी नोट डाउनलोड करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट पर से कर सकते हो और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है। और डेली क्लासेस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें, वहाँ पे हम डेली बेस एमसीक्यू डालते हैं, उससे क्या है आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। और लाइक करें, शेयर करें। Thank you for watching the video.